हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर बात करेंगे bloom's taxonomy के बारे में। देखिए, जो आपका सी टेट का एग्जाम अभी होने वाला है, सी टेट के अलावा चाहे आपका कोई भी टेट का एग्जाम हो, लाइक आपका यूपी टेट हुआ, mptet हुआ, चाहे आपका इनके अलावा जो भी टीचिंग के एग्जाम हो, रीट हुआ, सुपर टेट हुआ, आपका bloom's taxonomy से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर आपके पेपर में जरूर देखने को मिलता है। ठीक है, तो आज की वीडियो के माध्यम से मैं इसको आपको इतने ईजी वे में बताऊंगा, आपको दोबारा ये पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और हमेशा के लिए आपका कंफर्म हो जाएगा bloom's taxonomy का कंसेप्ट। उसके अलावा आज आपका टॉपिक नंबर ये 21 है। इससे पहले 20 टॉपिक मैं आपको करा चुका हूँ, जो आपके सीटेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको करा रहा हूँ, और चीज़ें सिर्फ आपको वही करा रहा हूँ इन महत्वपूर्ण टॉपिक के माध्यम से जो आपके पेपर में आपको पूछे जाएगी। एक टॉपिक से मान कर चलिए कम से कम एक नंबर कंफर्म है, किसी किसी टॉपिक से 2 से 3 नंबर क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपको एटलीस्ट 50 टॉपिक तो ऐसे करा दूँ जो आपके पेपर में पूछे ही पूछे जाते हैं। तो उसके लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जितने भी ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक है उनको मैं अपने यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड करा सकूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बात कर लेते हैं bloom's taxonomy के बारे में। इससे पहले भी इस टॉपिक आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो, वहां पर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं शुरुआत से bloom's taxonomy के बारे में। इन्होंने दिए थे एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव यानी शिक्षा के उद्देश्य। बात करते हैं, पहले बात करते हैं बेंजामिन ब्लूम की। तो जो बेंजामिन ब्लूम थे यह अमेरिका के निवासी थे। पहला क्वेश्चन तो ये बनता है कि किस देश के निवासी थे, तो अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया था, और जो वर्गीकरण किया था यानी जो क्लासीफाई किया था वो 3 टाइप में किया था। बेसिकली आपका जो टैक्सोनॉमी का मतलब होता है उसका मतलब ये होता है क्लास करना, वर्गीकृत करना। ठीक है, देखो 3 टाइप में क्लासीफाई किया था इन्होंने। पहला कॉग्निटिव डोमेन, जिसको ज्ञानात्मक पक्ष या फिर संज्ञानात्मक पक्ष भी बोला जाता है। दूसरा अफेक्टिव डोमेन यानी कि भावात्मक, भावात्मक पक्ष। तीसरा साइकोमोटर डोमेन यानी कि क्रियात्मक पक्ष। ये 3 डोमेन होते हैं। ठीक है, बेसिकली ये तीनों ही महत्वपूर्ण है और यही से आपके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब इनके बारे में चीजें मैं डिटेल में बताऊंगा। चलिए अब इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। आपने जान लिया कि बेंजामिन ब्लूम अमेरिका के निवासी थे और जो इन्होंने शैक्षिक उद्देश्य का क्लासिफिकेशन किया था वो इन तीन के अकॉर्डिंग किया था। अब इनके तीनों के बारे में जानते हैं एक एक करके, ताकि चीज आपको क्लियर हो जाए। देखिए पहले बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण, जिसका नाम है आपका कॉग्निटिव डोमेन यानी कि ज्ञानात्मक पक्ष यानी कि संज्ञानात्मक आपका पक्ष। सबसे ज्यादा आपका यही पूछा जाता है आपके पेपर के अंदर, चाहे आपका कोई भी पेपर हो, सबसे ज्यादा यही पूछा गया है। ठीक है, इसी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे और थोड़ा ध्यानपूर्वक आप लोग सुनना। देखिए, इसका वर्गीकरण ब्लूम ने 1956 में किया था। यह मानसिक क्षमताओं से संबंधित होता है। इसके उद्देश्य को सरल से कठिन, ठीक है, इजी टू हार्ड, और जो शिक्षण अधिगम होता है उसके निम्न स्तर से यानी कि जो लो लेवल होता है उससे उच्च स्तर यानी हाई लेवल तक ले जाने के दृष्टिकोण होते हैं, और इन दृष्टिकोण को 6 भागों में बांटा हुआ है। बेसिकली एक नंबर का क्वेश्चन आपको यही बन जाता है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि bloom's taxonomy के अकॉर्डिंग जो ज्ञानात्मक पक्ष है कौन सा निम्नलिखित नहीं है, तो 4 ऑप्शन एग्जामिनर आपको दे देगा। ये देखिए ये 6 भागों में इसको बांटा हुआ है, कोई सा एक आपको गलत दे देगा, तो इसलिए आपको 6 के 6 पता होना जरूरी है, तभी आप आ-, आंसर सही दे पाओगे। और सी टेट और टेट में एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है।
देखिए इसको आप ध्यान से समझना, सारी वीडियो की सबसे मेन चीज ये है जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। देखिए समझते जाना, मैं किताबी लैंग्वेज नहीं बताऊंगा कोई आपको, बस मेरी बातों को सुनते जाना आप लोग। पहला होता है आपका ज्ञान यानी कि नॉलेज, दूसरा समझ यानी कि कॉम्प्रिहेंशन, तीसरा अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशन, चौथा यानी कि एनालिसिस, पांचवा संश्लेषण यानी कि सिंथेसिस और छठा मूल्यांकन या फिर इवोल्यूशन। ठीक है, ये छह के छह हो गए, ये छह आपको याद करने हैं, इनके बारे में बताऊंगा अभी डिटेल में। ठीक है, तो ब्लूम के अकॉर्डिंग ये छह के छह है। वैसे जो इनकी जो टैक्सोनॉमी है उसके बाद चेंज हो गई थी 2001 में, लेकिन हमें ब्लूम की टैक्सोनॉमी के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। ठीक है, इनके जो असिस्टेंट थे, लाइक आपके जो चेले होते हैं, उन्होंने कुछ चेंज कर दिया था। मैं उसके ऊपर नहीं जा रहा हूँ, मैं खाली ब्लूम के ऊपर फोकस कर रहा हूँ। तो छह मैंने आपको बता दिए, अब इनको समझाता हूँ मैं ध्यान से, अब इनको समझते जाना जो चीज़ मैं बता रहा हूँ। देखिए अभी आपने वीडियो के थंबनेल में देख लिया कि आज सर कौन सी वीडियो बनाने वाले हैं, आज सर बनाने वाले ब्लूम की। तो आपको क्या हो गई, आपको नॉलेज हो गई यानी ज्ञान हो गया कि सर ने आज ब्लूम की टैक्सोनॉमी के ऊपर वीडियो बनाई है, आपको नॉलेज हो गई। दूसरी बात, नॉलेज होने के बाद वीडियो के अंदर मैं आपको ये समझा रहा हूँ ब्लूम की टैक्सोनॉमी के अंदर क्या क्या चीज़ दी हुई है उसको आपको समझा रहा हूँ। ठीक है, समझाने के बाद फिर उसका क्या काम कर रहे हैं, अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशन करोगे आप लोग। वीडियो को बंद कर दोगे, फिर वीडियो को दोबारा स्टार्ट करोगे, या फिर अलग जो भी आपका तरीका होगा उसमें आप प्रैक्टिस करोगे इसकी, यानी कि अनुप्रयोग करोगे इस वीडियो का। उसके बाद फिर आप अपना विश्लेषण करोगे यानी एनालिसिस करोगे। वीडियो के एंड में मैंने कुछ क्वेश्चन आंसर भी लिए, उनको आप सोल्व करना, उससे आप अपना विश्लेषण करना। ठीक है, उसके बाद संश्लेषण होगा आपका, सिंथेसिस होगा, यानी कि जो आप एग्जाम में बैठोगे तो एग्जाम में बैठने के बाद ये क्वेश्चन आ जाएगा, तो इस क्वेश्चन का आप जो भी आंसर दोगे, सही दोगे या गलत दोगे वो नहीं पता, लेकिन आप इसका यहाँ पर सिंथेसिस करोगे, ठीक है, संश्लेषण करोगे। उसके बाद जब एग्जाम आपका खत्म हो जाएगा और एग्जाम में जो पूछा था उसका होगा फिर आपका मूल्यांकन यानी कि इवैल्यूएशन, यानी कि जो आपने क्वेश्चन दिया है या सही है या गलत है, ये आपका सबसे एंड में होगा आपका इवैल्यूएशन यानी मूल्यांकन। तो आप लोग समझ गए। सबसे पहले मैंने क्या काम किया, सबसे पहले आपको चीज ज्ञान पता चला कि आज ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी की सर वीडियो बनाने वाले हैं। फिर उसके बाद मैंने आपको चीजें समझा दी इसके अंदर सारी चीज। फिर उसके बाद आपने अनुप्रयोग किया, एप्लीकेशन की, क्वेश्चन आंसर लगाए इस वीडियो के एंड में थे जो। उसके बाद आपने एनालिसिस किया, ठीक है, उसके बाद सिंथेसिस हो गया और लास्ट में आपका इवैल्यूएशन यानी कि मूल्यांकन हो गया। समझ गए आप चीजों को, जो चीजें मैंने आपको बताई। चलिए अब देखते हैं इनके बारे में थोड़ा सा और डिटेल में, जो चीजें मैंने आपको समझाई है। इसलिए पहले मैंने आपको एग्जाम्पल दिया ताकि ये चीज आपको क्लियर हो जाए। पहली चीज नॉलेज यानी ज्ञान, इसमें बच्चों को जो आंकड़े होते हैं, जो डाटा होता है या इंफॉर्मेशन होती है, उनको सिर्फ याद कराया जाता है, ठीक है। और उसके अलावा प्रत्यय स्मरण यानी कि रिकॉल, रिकॉल आदि कराने का प्रयास किया जाता है, यानी इसमें सिर्फ ज्ञान दिया जाता है, नॉलेज दी जाती है। आपने देखा है ना, जब छोटे से थे हम लोग तो पोएम बहुत सारी याद कर लेते थे, ठीक है। मैं अपना खुद का अगर एग्जाम्पल बताऊं, जब मैं छोटा सा था तो मैंने कई सारी बुक पढ़ दी थी, मुझे उसके अंदर पता नहीं है क्या है क्या नहीं है, बहुत सारी पोएम भी मुझको याद थी। वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो, ना तो वीर का पता ना धीर का पता चला और कहाँ बढ़ रहे हैं ना ये पता, बस मैंने याद कर लिया, ठीक है। यानी उनको क्या काम कर लिया, याद कर लिया, उनको रट लिया। तो पहले के अंदर सिर्फ नॉलेज होती है, ठीक है। उसके बाद दूसरे पर चलते हैं। इसके ऊपर मुझे बहुत ट्रॉफी भी मिली थी मेरे स्कूल के अंदर, ठीक है, ऐसी शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। दूसरी बात, जब वो हो गई मुझे नॉलेज होगी, उसके बाद बोध, यानी कि उसके बाद कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि टॉपिक मैंने समझा दिया, ब्लूम की जो टेक्सोनोमी है वो आपको समझा रहा हूँ। इसमें बच्चों को जो ज्ञान कराया जाता है, ठीक है, उसकी समझ विकसित की जाती है, यानी समझाया जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया। जैसे अर्थ को समझना, समस्याओं की व्याख्या आदि करना, ये सब कॉम्प्रिहेंशन के अंदर कराया जाता है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। उसके बाद अनुप्रयोग, यानी कि एप्लीकेशन, प्रयोग। अब आप क्या काम करोगे, एप्लीकेशन करोगे, यानी कि क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करोगे। तो इसमें आत्मसात यानी एसिमिलेटेड किए गए ज्ञान को, जो चीज़ आपने भी सीखी है ब्लूम्स की टेक्सोनोमी, उसको परिस्थितियों के अनुसार प्रयोग किया जाता है। जैसे मान लो जांच करोगे कि कितना आप लोगों को आता है कितना नहीं आता, डेमोन्स्ट्रेट करोगे, प्रदर्शित करोगे, गणना करोगे, ये सब आपका किसके अंदर आ जाएगा, आपका एप्लीकेशन के अंदर आ जाएगा, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल के थ्रू कितना जल्दी क्लियर हो रहा है ना ये सब चीज़ें, आपको कुछ ज़्यादा करने का एफर्ट भी नहीं लगाना पड़ रहा। अगला आ गया आपका एनालिसिस। फिर उसके बाद अपना एनालिसिस करोगे, यानी इसमें आत्मसात किए गए ज्ञान को भिन्न भिन्न भागों में अलग करने की क्षमता होती है, ठीक है। देखो एनालिसिस में क्या होता है, अलग अलग किया जाता है इसके अंदर, ताकि उसके तथ्यों और निष्कर्षों को समझा जा सके, ठीक है। आप लोग ये काम करोगे, वीडियो देखने के बाद जब अपना एनालिसिस करोगे तो तथ्यों और निष्कर्षों को आप ऐसे ही समझोगे अलग करके। उसके बाद अगला आ गया आपका संश्लेषण यानी सिंथेसिस, यानी कि आप लोग एग्जाम के अंदर बैठ गए और ये क्वेश्चन आपका आ गया bloom's taxonomy से रिलेटेड। आपने जो भी आंसर था वो अपना आंसर लगा दिया, मुझे नहीं पता सही लगाया गलत लगाया। किस पर जोर देकर हिस्सों को जोड़कर संपूर्ण बनाया जाता है, यानी जो कंसेप्ट एंड रूल्स होते हैं के आधार पर उनमें से कोई अपने अकॉर्डिंग कंसेप्ट निकालना होता है, ठीक है। जैसे कि जो एग्जाम्पल होते हैं तर्क देना, वाद विवाद करना या निष्कर्ष देना, ठीक है। जैसे अभी डिस्कशन हो जाए, अभी फिलहाल में क्या मैटर चल रहा है, मैटर चल रहा है कृषि कानून बिल का, ठीक है। कृषि कानून का बिल चल रहा है, सरकार और किसानों के बीच में ये चल रहा है मैटर, ठीक है। अब ये डिस्कशन हो गया तो कंसेप्ट और रूल्स के आधार पर, भाई जो भी आपने कंसेप्ट बनाया हुआ है इसके अकॉर्डिंग और जो रूल्स बनाए हुए हैं उनके आधार पर उनमें से कोई अपने अकॉर्डिंग कंसेप्ट निकाल लिया कि यार किसान सही है, ठीक है, बिल से उनको नुकसान हो जाएगा तो किसान सही कर रहे हैं। कुछ कहेंगे नहीं कानून सही है क्योंकि कानून किसानों के लिए हित के लिए बनाया सरकार ने, तो आपने क्या काम करा, अपने अकॉर्डिंग कंसेप्ट निकाल लिया। तो ये सब क्या हो जाएगा आपका संश्लेषण यानी सिंथेसिस में। उसके बाद लास्ट में क्या होगा, आपका मूल्यांकन होगा, यानी कि आप लोगों का आप जो भी आपने अभी तक करा है उसका क्या होगा, इवोल्यूशन होगा, मूल्यांकन होगा कि आप लोगों को पास हो या फेल हो, ठीक है। और वैसे जितनों की मैं तैयारी करा रहा हूँ पास ही कराऊंगा सबको, बेफिक्र रहिए और आप लोग पास भी होंगे।
इसमें सीखे गए ज्ञान का मूल्यांकन किया जाता है कि कितना सीखा है और कितना नहीं आया है, ठीक है। तो समझ गए आप लोग। तो देखिए मैंने डिटेल में एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिए। तो संज्ञानात्मक पक्ष आपका कॉग्निटिव डोमेन खत्म हो गया। उसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण आपका वही था जहां से आपके ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन बाकी को भी हम देख लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी कई क्वेश्चन आपके कभी-कभी देखने को मिल जाते हैं। दूसरा आ गया आपका अफेक्टिव डोमेन, यानी कि आपका भावात्मक पक्ष। इसमें क्या होता है, इसमें वे तरीके शामिल होते हैं जिनमें हम भावनात्मक रूप से सामना करते हैं, जैसे तारीफ करना, उत्साह, प्रेरणा आदि। अगर मैं आपकी तारीफ कर दूं, कितने बढ़िया बच्चे हैं, ठीक है, पूरी वीडियो को अच्छे तरीके से देखते हैं, पढ़ाई करते हैं, इनका सीटेट का पास जरूर होगा। आप लोगों की ऐसी तारीफ कर दूं तो आप लोग हवा में उड़ोगे, अरे वाह तारीफ हो गई, ठीक है। आप लोगों के अंदर उत्साह भर दूं कि पढ़ते रहिए, जो टारगेट लेकर चल रहा हूं ना 120 प्लस का, उसको जरूर लेकर चलोगे, मेरे साथ जुड़े रहना। तो उत्साह आप लोगों के अंदर भर दिया मैंने, तो ये सभी क्या हो रहा है, ये भावात्मक रूप से आप लोग सामना कर रहे हो, ठीक है। तो ये हो जाता है भावात्मक पक्ष, जो आपका अफेक्टिव डोमेन होता है। अब इसके पांच भागों को भी आप लोग एक बार ऐसी देख लीजिए, हालांकि इनके अंदर डिटेल में मेरे ख्याल से पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप लोग इतना जान लीजिए। जैसे आगरण या ध्यान देना, अनुक्रिया, आकलन, संगठन और मूल्यों का चरित्रकरण यानी कि विशेषीकरण, ये इनके पांच भागों में बांटा गया है जो आपका भावनात्मक पक्ष थे। इनको जानना जरूरी है, इनके डिटेल में जाएंगे वीडियो बन जाएगी दो घंटे की, और इतना ही जानना आपके लिए जरूरी है। उसी तरीके से आगे आपका आ गया साइकोमोटर डोमेन, यानी कि आपका क्रियात्मक पक्ष। इसमें क्या होता है, क्रियात्मक यानी क्रिया, नाम से पता चल रहा है क्रिया, कि इसमें शारीरिक हलचल या मोटर स्किल्स के क्षेत्र आदि शामिल होते हैं, ठीक है। शरीर से रिलेटेड जो भी आपके एरिया होते हैं वो इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। अब क्रियात्मक पक्ष को छह भागों में बांटा गया है। अब इसके छह पक्ष हमें जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन उनके नाम जान लीजिए, बाई चांस क्वेश्चन आ गया एग्जाम के अंदर, क्या करोगे फिर। पहला होता है इसमें आपका जैसे सहज क्रियात्मक अंग संचालन यानी कि रिफ्लेक्स मूवमेंट्स, अंग संचालन बॉडी से संबंधित आ गया, आधारभूत अंग संचालन, शारीरिक योग्यताएं, देखो शरीर से रिलेटेड आ रही है सब चीजें। उसके बाद आ गया आपका प्रतिएक्षीकरण योग्यताएं, कौशलयुक्त अंग संचालन या फिर आपका सुसंबंध या सांकेतिक संप्रेषण, ये आपके हो गए छह के छह, बस इतना जान लीजिए। देखिए अब ये हो गई आपकी कंप्लीट bloom's taxonomy जो बताई गई थी, और बेसिकली सबसे ज्यादा जो जरूरी थी, जो जरूरी थी वो सबसे ज्यादा जरूरी आपकी पहले वाली थी जो मैंने ऊपर आपको बताई थी। अब उसके बाद मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आज तक आपके सीटेट और टेट के एग्जाम में पूछे गए, जो जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। देखिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आप लोगों का क्या काम हो रहा है, अब मैं आप लोगों का टेस्ट ले रहा हूं, अब आंसर लगाते जाना आप लोग। पहला क्वेश्चन आपका कि ब्लूम की टैक्सोनॉमी की पदानुक्रमिक व्यवस्था क्या होती है। संज्ञानात्मक उद्देश्य पहले ऑप्शन से ही हो गया, यानी कि कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। अभी मैंने ऊपर आपको बताया, जस्ट आपने आंसर लगा दिया, सिंपल। देखो कितना जल्दी सोल्व किया, बाकी को ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं पड़ी। अगला क्वेश्चन पढ़िए आप लोग।
उद्देश्य यानी कि द ऑब्जेक्टिव, क्या है उद्देश्य? इस इकाई के पूर्ण होने पर शिक्षार्थी कहानी की मुख्य घटनाओं को व्याकरण या मुख्य घटनाओं का व्याकरण शुद्ध रूप में संक्षिप्त कर सकेंगे। यह किस ज्ञानात्मक उद्देश्य से संबंधित है? बताओ सही आंसर देखो इसमें क्या हो जाएगा। जैसे कि इस इकाई के पूर्ण होने पर, यानी जो अभी मैं आपको चैप्टर पढ़ा रहा हूं इसको पूर्ण होने पर शिक्षा यानी कि आप लोग कहानी की मुख्य घटनाओं को, यानी जो ब्लूम्स की मेन मेन चीजें मैंने आपको बताई थी, उसका व्याकरण शुद्ध रूप से आप लोग संक्षिप्त कर सकेंगे। तो आपका किससे संबंधित हो रहा है ये? तो भाई ये आपका संबंधित हो रहा है आपकी समझ से, आपको चीजें समझाई जा रही है, कॉम्प्रिहेंशन आपका इसका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है, जो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि व्यवहार का करना पक्ष, ठीक है, व्यवहार पहली बात तो हो गई व्यवहार, और दूसरा हो गया करना, ठीक है, ये किसके अंदर आता है? तो देखिए जो व्यवहार का करना पक्ष आता है यह आता है आपका किसमें जी, आपका गतिक क्षेत्र में, ठीक है। यहां पर देखो एक नया नाम मिला हुआ है आपको, कोनेटिव डोमेन, ठीक है। कोनेटिव डोमेन का बेसिकली मतलब होता है साइकोमोटर डोमेन ही इसको बोला जाता है, दूसरा नाम है इसका आपका, ठीक है। तो आपका क्या होता है, सीखने के गतिक क्षेत्र से संबंधित होता है। करना आ गया ना, सीखने व्यवहार का करना, तो समझ जाइए आपका साइकोमोटर आपका डोमेन हो जाएगा। आंसर इसमें से हो जाएगा आपका पहला। उसके अलावा अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन कितनी जल्दी से आंसर आप लोग निकाल रहे हो, जो ऊपर मैंने चीज आपको बताई उसके बेसिस पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि एक छात्र अपने साथी समूह के प्रति अपने व्यवहार में आक्रामक है और विद्यालय के नियमों का पालन भी नहीं करता, इस छात्र को मदद की आवश्यकता है। कैसे मदद की आवश्यकता है? तो देखो इसको जो मदद की आवश्यकता पड़ेगी वो पड़ेगी अफेक्टिव डोमेन की, ठीक है, भावनात्मक पक्ष की, प्रभावशाली डोमेन की। भाई मान लीजिए अगर कोई गुस्से में है, ठीक है, आक्रामक है, विद्यालय में नियमों का पालन भी नहीं कर रहा, गुस्से में है वो बच्चा, तो उसको सिर्फ प्यार से समझा कर ही समझाया जा सकता है, ठीक है, यानी उसको अफेक्टिव डोमेन के जरिए, भावात्मक चीज के जरिए समझाया जा सकता है। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था, जैसे मैं आप लोगों की तारीफ कर दूं आप लोग खुश हो जाओगे, उसी तरीके से चीजें भावनात्मक पक्ष से जुड़ी होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे वो मैंने सारे इसके अंदर इंक्लूड कर दिए, ठीक है। उसके अलावा आपकी पूरी आपकी थ्योरी भी कंप्लीट होगी, इतना ही जानना आपके लिए एग्जाम के लिए जरूरी है। तो टॉपिक नंबर 22 आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेगा। इसकी मैं पीडीएफ, जो ये वीडियो बनाई है इसकी पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल, इसको लिख लो, SACHIN ACADEMY सर्च कर देना आप लोग, ठीक है। आप करोगे जब टेलीग्राम पर SACHIN ACADEMY सर्च करोगे तो उसमें मैं डाल दूंगा, वहां से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जो अगले जितने भी टॉपिक आएंगे वो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको दूंगा, इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.